हेलो दोस्तों, welcome back to my channel civil users. दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्हें नहीं पता है कि हाउस प्लानिंग कैसे करते हैं, Ghar ka Naksha कैसे बनाते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आप सभी के लिए ये डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के प्लॉट की हाउस प्लानिंग, Ghar ka Naksha इसीलिए लेकर आता हूँ ताकि आप ये प्लॉट का साइज़ और ये क्लाइंट की रिक्वायरमेंट दोनों देखकर समझ सको कि हमें क्या क्या चीज़ें किस तरह से डिज़ाइन करनी है किसी भी प्लॉट में, ठीक है। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि आज की जो वीडियो है ये बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज का जो हमारा प्लॉट का साइज़ है वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको इस प्लॉट की प्रॉपर डिटेल समझाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जो हमारे क्लाइंट है वो है मिस्टर ईश्वर सिंह, जो कि सोनीपत हरियाणा से है। और दोस्तों इनके प्लॉट का साइज़ ज़रा ध्यान से समझिएगा, नॉर्थ में और वेस्ट में फ्रेंड्स देखिए अड़तीस फीट अड़तीस फीट है, ठीक है। फिर उसके बाद ईस्ट में ज़रा साइज़ समझिएगा, पहले यहाँ से इस कॉर्नर से हमारी लेंथ है 29 फीट, ठीक है। 29 फीट के बाद हमारा डेढ़ फीट अंदर है, ठीक है। डेढ़ फीट आपको अंदर जाना है, अंदर जाने के बाद आपको फिर 9 फीट की लेंथ मारनी है, ठीक है। 9 फीट की लेंथ आ जाएगी तो टोटल आपकी ये 38 फीट हो जाएगी, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स अभी जो हमारा फ्रंट बचेगा वो हमारा बचेगा 36 फीट 6 इंचज़ का, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये इनका टोटल प्लॉट का साइज़ है, ठीक है। अभी अगर एरिया के बारे में बात करें तो देखिए फ्रेंड्स 1430.5 वर्ग फुट और एक सौ अट्ठावन पॉइंट नाइन फाइव ये वर्ग गज का ये टोटल प्लॉट एरिया है, ठीक है। अभी फ्रेंड्स देखिए डायरेक्शन है इस प्लॉट की साउथ फेसिंग, आप यहाँ पे देख सकते हो साउथ में इस प्लॉट की रोड है, ठीक है। फ्रेंड्स ये तो हो गई प्लॉट की इन्फॉर्मेशन। अभी बात करते हैं कि क्लाइंट को इस प्लॉट में क्या-क्या डिजाइन करवाना है। देखिए फ्रेंड्स सबसे पहली रिक्वायरमेंट है कि हमें इस प्लॉट को थ्री बी एच के डिजाइन करना है। थ्री बी एच के कैसे कैसे करना है ये भी समझिए। सबसे पहले दो बेडरूम चाहिए, इन दोनों बेडरूम में हमें अलमारी अटैच देनी है, ठीक है। उसके बाद एक ड्राइंग रूम, एक large open kitchen, lobby, store room, staircase basically हमें आउटसाइड में डिजाइन करनी है, एक बड़ी कार पार्किंग देनी है, ओपन एरिया या फिर वॉशिंग एरिया हमें देना है। उसके बाद एक कॉमन टॉयलेट भी हमें इस houseplan में डिजाइन करके देना है। तो चलिए फ्रेंड्स अभी मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने इस प्लॉट को इन सभी प्रॉपर रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग किस तरह से डिजाइन किया हुआ है। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि मैंने इस three B H K house plan को क्लाइंट की प्रॉपर रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कुछ इस तरह से डिजाइन किया हुआ है। तो चलिए दोस्तों अभी मैं आपको इस houseplan को समझाता हूँ। दोस्तों देखिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो हमने गेट दिया है वो साउथ ईस्ट कॉर्नर में दिया हुआ है, यानी कि साउथ ईस्ट कॉर्नर Vastu Shastra के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही है। और दोस्तों यहाँ पे गेट का साइज है 10 फीट, ठीक है। जब फ्रेंड्स आप इस गेट से घर में एंट्री करते हो तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलता है स्टेयरकेस और पार्किंग का साइज, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे एरिया समझिए, 10 फीट 6 इंच बाई 23 फीट 9 इंच का हमने यहाँ पे पार्किंग का और स्टेयर का एरिया यूज़ किया हुआ। कैसे कैसे जरा ध्यान से समझिए। देखिए फ्रेंड्स 10 फीट 6 इंच आपका यहाँ से लेके यहाँ तक है, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स जब आप एंट्री आगे में आगे बढ़ते हो आप घर में, ठीक है, तो यहाँ पे आपको अंदर की साइड में एरिया मिलता है 12 फीट का, ठीक है। ऐसा क्यों हो रहा है देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता चुका हूँ, वो जो 1.5 फीट का जो स्पेस है वो आपका क्लाइंट के अंदर जगह में जा रहा है, ठीक है, वो किसी और की जगह का 1.5 फीट का स्पेस है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जब आपका 1.5 फीट जाएगा तो आपका यहाँ पे फ्रंट जो था वो मैंने बताया था 36 फीट 6 इंचेस, क्योंकि बैक में आपका यहाँ पे अड़तीस फीट का स्पेस बचा है, ठीक है। तो इसीलिए फ्रेंड्स फ्रंट में आपका यहाँ पे साइज रहेगा पार्किंग का साढ़े दस फीट का और बाद में रहेगा यहाँ पे बारह फीट का, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अभी तेईस फीट नौ इंच के बारे में बात करें तो यहाँ से लेके यहाँ तक आपका इस वॉल तक प्रॉपर तेईस फीट नौ इंच है, यानी कि बहुत बड़ी पार्किंग हमें मिल जाती है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करते हैं स्टेयरकेस के बारे में। स्टेयरकेस की अप डायरेक्शन आप देख सकते हो, यानी कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग स्टेयर बिल्कुल सही है, ठीक है। अभी फ्रेंड्स स्टेयरकेस की फ्लाइट विड्थ का साइज समझिए। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे साढ़े तीन फीट का हमने फ्लाइट विड्थ का साइज यूज़ किया हुआ, ठीक है। लेकिन ऊपर वाली जो फ्लाइट विड्थ होगी इसका साइज हमने साढ़े तीन फीट नौ इंच का यूज़ किया हुआ, ठीक है। उसके बाद जो ऊपर वाली लैंडिंग का साइज होगा वो मैंने यहाँ पे तीन फीट छः इंच का यूज़ किया हुआ है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करते हैं राइजर और ट्रेड के साइज़ के बारे में। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे राइजर का जो साइज़ हम यूज़ करेंगे, यानी कि जो सीढ़ियों की हमारी खड़ाई होती है उसका साइज़ हम यहाँ पे साढ़े सात इंच का यूज़ करेंगे। ट्रेड का साइज़ हम यहाँ पे दस इंच का यूज़ करेंगे, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी ये तो हो गई स्टेयर और पार्किंग के साइज़ के बारे में बात। अभी फ्रेंड्स नेक्स्ट बात करते हैं घर में मेन एंट्री के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे चार फीट चौड़ा एक मैंने यहाँ पे डोर दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक सीढ़ी बनाई हुई है, इस सीढ़ी से आप अप करते हो तो आप यहाँ से इस डोर से घर में एंट्री करते हो, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स घर में मेन एंट्री करते ही आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में किचन मिलती है। किचन का साइज़ है आठ फीट बाई बारह फीट का, बहुत बड़ी किचन है जिसमें मैंने दो फीट की एल शेप की स्लैब लगाई हुई है, ठीक है। और फ्रेंड्स किचन जो है वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही दिशा में है। ये है आपका सिंक, गैस और ये आपका रेफ्रिजरेटर, बिल्कुल दोनों तीनों वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने एक चार फीट चौड़ी विंडो यूज़ की हुई है इस किचन में प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। और फ्रेंड्स यहाँ पे जो डॉटेड लाइन दिख रही है उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये मैंने यहाँ पे बनाया है किचन के विंडो का प्रोजेक्शन, ठीक है, छज्जा हम जिसको बोलते हैं। देखिए छोटा सा छज्जा है फ्रेंड्स, देखिए डेढ़ फीट की तो हम चौड़ाई यूज़ करेंगे इस छज्जे की और पाँच फीट की हम इसकी लंबाई यूज़ करेंगे इस छज्जे की, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करते हैं कि जब आप इस किचन से बाहर आते हो तो देखिए फ्रेंड्स आप यहाँ पे लॉबी में आ जाते हो। लॉबी का साइज़ हमें मिलता है चौदह फीट साढ़े चार इंच बाई ग्यारह फुट साढ़े चार इंच का, बहुत ही बड़ा साइज़ है हमारे लॉबी का, ठीक है। अगर लॉबी के वेंटिलेशन की बात करें तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे विंडो लगाई हुई है, बड़ी विंडो है, इस विंडो से प्रॉपर वेंटिलेशन मिलेगा इस लॉबी को, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में मैंने एक ड्राइंग रूम भी बनाया हुआ है। इस ड्राइंग रूम का साइज़ है पंद्रह फीट बाई बारह फीट का, बहुत बड़ा साइज़ है ड्राइंग रूम के लिए। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए एक साढ़े तीन फुट चौड़ा मैंने यहाँ पे डोर भी लगाया हुआ है आउटर साइड में। ये क्यों लगाया हुआ है? एज अ सिक्योरिटी पर्पस, मतलब कि अगर आपके कोई अनजान आदमी आपसे मिलने आता है तो आप उसको इस डोर से अंदर लाइए, यहाँ पे बिठाइए ड्राइंग रूम में, फिर वापस आप उसको यहाँ से बाहर भेज दीजिए, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर इस वेंटिलेशन की बात करें तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बड़ी विंडो लगाई हुई है, छः फुट चौड़ी विंडो है। इस विंडो से इस ड्राइंग रूम को प्रॉपर वेंटिलेशन मिलेगा, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स जब आप इस ड्राइंग रूम से बाहर जाते हो तो आप लॉबी से होते हुए आप यहाँ पे टॉयलेट में आते हो, ठीक है। इस टॉयलेट का फ्रेंड्स यहाँ पे साइज समझिए सात फीट बाई छः फीट का बहुत ही बड़ा साइज मैंने दिया हुआ है टॉयलेट के लिए, क्योंकि क्लाइंट को लेट बाथ भी चाहिए था या फिर आप इसको एज अ कंबाइंड टॉयलेट भी बना सकते हो, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा टॉयलेट भी दे दिया है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये आपका कमोड है, ये आपका वॉश बेसिन है, ये आपका वेंटिलेटर है और ये आपका शावर है, ठीक है। इस वेंटिलेटर से इस टॉयलेट को प्रॉपर रोशनी मिलेगी, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स जब आप इस टॉयलेट से बाहर आते हो तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो एक वॉश बेसिन मैंने लगाई हुई है लॉबी साइज में। देखिए फ्रेंड्स इस वॉश बेसिन का यूज़ यहाँ पे हम लॉबी में यूज करेंगे और यहाँ पे जो हम यूज़ करेंगे इस दीवार पे वो मिरर यूज़ करेंगे, बड़ा मिरर, एक लग्जरी मिरर हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो उससे क्या होगा कि हमारी लॉबी को एक अच्छा और मॉडर्न लुक मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आप नेक्स्ट आगे बढ़ते हो तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एक बड़ा ओटीएस दिया हुआ है, ठीक है। इस ओटीएस का साइज़ है नौ फीट बाई पाँच फीट का, बहुत ही बड़ा साइज़ मैंने दिया हुआ ओटीएस का। क्यों दिया हुआ रीज़न समझिए, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बराबर में मैंने एक विंडो दी हुई है इस रूम के लिए, क्योंकि क्लाइंट को यहाँ पे इस बेडरूम में कूलर और एसी के लिए भी स्पेस चाहिए, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे बड़ा वेंटिलेशन यूज़ किया हुआ है, ठीक है। और ये जो वेंटिलेशन है यानी कि ये जो ओटीएस है ये हमारा एज अ वॉशिंग एरिया भी यूज़ किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स जब आप आगे बढ़ते हो तो इस बेडरूम में जाते हो, इस बेडरूम का साइज़ हमें मिलता है तेरह फीट बाई बारह फीट का, बहुत ही बड़ा रूम का साइज़ है। और यहाँ पे विंडो प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए ये अटैच अलमारी है इस बेडरूम की, ठीक है। उसके बाद जब आप इस बेडरूम से बाहर आते हो तो इस स्टोर रूम में जाते हो। इस स्टोर रूम का साइज़ है छः फीट नौ इंच बाई आठ फीट डेढ़ इंच का, ये भी बहुत बड़ा साइज़ है स्टोर रूम के लिए। और यहाँ पे दो फीट चौड़ी मैंने स्लैब डाली हुई है स्टोर रूम में, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इस बेडरूम में जाते हो तो इस बेडरूम का साइज़ हमें मिलता है बारह फीट बाई बारह फीट का, ये भी रूम का साइज़ अच्छा है। और इसमें मैंने अटैच अलमारी दी हुई है और ये यहाँ पे मैंने विंडो दी हुई है प्रॉपर रोशनी के लिए इस बेडरूम में, ठीक है। अगर फ्रेंड्स क्लाइंट को यहाँ पे एसी वगैरह लगानी तो वो आसानी से यहाँ पे लगा सकता है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी यहाँ पे अगर इस houseplan के छज्जे के बारे में बात करें, थोड़ी सी और इंपॉर्टेंट नॉलेज मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ, ठीक है, कि क्लाइंट को क्या क्या चाहिए था, क्या क्या नहीं चाहिए था। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे पहले अगर छज्जे की बात करें तो छज्जा सिर्फ हमें यहाँ तक ही यूज़ करना है, ठीक है। तीन फीट चौड़ा हम छज्जे का साइज यूज़ करेंगे, एज पर क्लाइंट है। अगर आपको छज्जे का साइज बढ़ाना है तो आप बढ़ा सकते हो, ठीक है। अगर यहाँ पे बात करें, यहाँ पे आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम यहाँ छज्जा क्यों नहीं डाल सकते, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक तो हमारी स्टेयर आ रही है इसलिए हमने यहाँ पे छज्जा यूज़ नहीं किया, लेकिन उसके बाद भी अगर हम बात करें तो देखिए आगे का जो हमारा पोर्शन है वो इन विंटर सीजन में हम यहाँ पे धूप वगैरह में बैठने के लिए यूज़ करेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे हम इसको कवर कर देंगे तो हमारे यहाँ पे धूप नहीं आ पाएगी, ठीक है। तो जो यानी कि कहने का मतलब यहाँ पे जो पीछे का जो स्पेस है क्लाइंट इसको एज अ वरांदा टाइप भी यूज़ कर सकता है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स ये तो हो गई हमारी हाउस प्लानिंग के बारे में बात। अभी फ्रेंड्स बात करते हैं इस houseplan के टोटल डोर एंड विंडो के साइजेस के बारे में। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे डोर विंडो का इंडेक्स मैंने बनाया हुआ है, जरा ध्यान से समझिए। देखिए फ्रेंड्स इस houseplan में जहाँ पे आपको डी मिलेगा वहाँ पे आपको डोर का साइज यूज करना है चार फीट बाई साढ़े आठ फुट का। डी कहाँ पे है, बेसिकली यहाँ पे हमारा मेन डोर का साइज है। उसके बाद डी वन यानी कि बेडरूम के डोर का साइज होगा साढ़े तीन फुट बाई साढ़े आठ फुट का। डी टू तीन फीट बाई साढ़े आठ फुट का, ये बेसिकली स्टोर रूम का डोर का साइज है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम तीन फीट बाई सात फुट का डोर का साइज भी यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ पे हम साढ़े आठ फीट इसीलिए यूज़ करेंगे क्योंकि यहाँ पे हमारे इस स्टोर रूम में कोई भी वेंटिलेटर नहीं लगा हुआ है, तो हम डोर में ही वेंटिलेटर लगा देंगे डेढ़ फीट का, ठीक है। उसके बाद डी थ्री हमारा टॉयलेट के डोर का साइज होगा ढाई फीट बाई सात फीट का। उसके बाद डब्लू का साइज होगा छः फीट बाई छः फीट, डब्लू वन का साइज होगा पाँच फीट बाई छः फीट, डब्लू टू का साइज होगा चार फीट बाई छः फीट, और ये तीनों विंडो ग्राउंड फ्लोर से ढाई ढाई फीट की हाइट पे लगेंगी। उसके बाद डब्लू थ्री जो किचन की विंडो है ये साढ़े तीन फुट बाई पाँच फुट की विंडो होगी जो ग्राउंड फ्लोर से साढ़े तीन फुट की हाइट पे लगेगी, ठीक है। उसके बाद फिर जो वेंटिलेटर का साइज होगा वो ढाई फुट बाई डेढ़ फुट का होगा जो ग्राउंड फ्लोर से साढ़े पाँच फुट की हाइट पे हम यूज़ करेंगे। मे बी हम इसको सात फीट की हाइट पे लगा सकते हैं, ये एज पर क्लाइंट होगा, ठीक है।
उसके बाद फ्रेंड्स अगर इस houseplan के टोटल कॉलम के बारे में बात करें तो देखिए जितने भी ब्लैक डॉट हैं ये सभी हमारे नौ इंचज़ बाई नौ इंचज़ के कॉलम है। सॉरी फ्रेंड्स, ये जो हमारा कॉलम है ये मैंने एक्स्ट्रा यहाँ पे दिया हुआ है, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए। उसके बाद फ्रेंड्स अभी यहाँ पे जो अगर हम लास्ट बात करें इस houseplan के टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट के बारे में तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सोलह लाख से सत्रह लाख के अप्रोक्सीमेट ये टोटल खर्चा आएगा हमारे इस ग्राउंड फ्लोर को बनाने में। ठीक है, तो फ्रेंड्स कहने का मतलब ये है कि ये three B H K house plan client की प्रॉपर रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैंने कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया है। और फ्रेंड्स आप इसको अपना माइंड यूज़ करके अगर वो अच्छी तरह से डिज़ाइन करना चाहते हो तो डिज़ाइन कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। और दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचाओ ताकि वो समझ सकें कि हाउस प्लानिंग किस तरह से करनी चाहिए। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.